Hello friends, welcome back to my channel Agrifi Study and today video I will discuss about UPCATET examination 2021। आज के वीडियो में मैं UPCATET exam 2021 के बारे में बात करूंगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा इसकी क्या-क्या ELIGIBILITIES होती हैं एंड UPCATET क्या है और कब इसका फॉर्म आता है, ठीक है, पेपर कब होता है एंड रिजल्ट कब आता है और उसके बाद में एडमिशन एंड काउंसलिंग। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एंड कुछ EXAM SECRETS भी आपको बताऊँगा, जिससे कि आप लोग अच्छी तरह से तैयारी करके एक अच्छी खासी रैंक UPCATET के एग्जाम में ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता दूं अपने बारे में, मेरा नाम है Sandeep Kumar एंड मैं उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट बदायूं का रहने वाला हूं। एंड मैंने पेपर दिया था 2018 में UPCATET का, जिसमें कि मेरी 624 रैंक आई थी और मुझे Sardar Vallabhbhai Patel University of agriculture and technology Modipuram Meerut में Bsc agriculture में एडमिशन मिला था। एंड अभी मैं वहीं से बीएससी कर रहा हूँ और मेरा थर्ड ईयर है, ठीक है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आगे आने वाला जो UPCATET का एग्ज़ाम है 2021, उसके लिए जो भी स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं उनको एक मोटिवेशनल एंड गाइडेंसफुल वीडियो बनाऊं, जिससे कि वो लोग भी अच्छे से तैयारी करें एंड अच्छा उनका भी रिजल्ट आए और वो लोग भी अच्छे से बीएससी कर पाएँ। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि UPCATET exam क्या होता है, ठीक है। तो UPCATET exam basically UPCATET की फुल फॉर्म आप अगर जानोगे तो UPCATET की फुल फॉर्म होती है Uttar Pradesh combined agriculture and technology entrance test, ठीक है, जिसके अंतर्गत चार यूनिवर्सिटियाँ आती हैं, जिसमें कि एक है आपकी C S A Kanpur and S B P U A T Meerut, N D Faizabad and Banda university Banda, ठीक है। तो ये चार यूनिवर्सिटी इसके अंतर्गत आती हैं। एंड अब मैं बात करता हूँ कि इसके लिए ELIGIBILITY क्या होती है। तो यदि आप यूजी के लिए ELIGIBILITY देखेंगे तो आपका इंटर होना चाहिए या तो पीसीबी, जिसमें कि आपकी biology and math and agriculture and home science, तो ये चार स्ट्रीम के स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं एंड इनके ही फॉर्म इसमें पढ़ते हैं। और अगर बात करें पीजी की, तो पीजी के पीजी के लिए जो ELIGIBILITY होती है वो होती है अंडर ग्रेजुएट, ठीक है। आप अंडर ग्रेजुएट होने चाहिए तब आप इसमें पीजी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब अंडर ग्रेजुएट आपने चाहे एग्रीकल्चर की किसी भी स्ट्रीम से किया हो तब भी आप इसमें जो है पीजी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड बात करते हैं पीएचडी की ELIGIBILITY की, तो पीएचडी के लिए आप एग्रीकल्चर की जो पीजी होती है, ठीक है, उसकी किसी भी स्ट्रीम से हैं तो आप इसके लिए पीएचडी में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया इसकी ELIGIBILITY के बारे में। एंड मैं बात करूंगा बेसिकली जो लोग इंटर करते हैं PCB, PCM, agriculture and home science है, ठीक है, उनके बारे में। तो सबसे पहले ये सारी हो गई ELIGIBILITY. अब मैं बात करता हूँ SEATS की, ठीक है। तो सीट UPCATET के अंतर्गत अगर हम देखेंगे यूजी में, तो यूजी में टोटल 1734 सीटें हैं एंड पीजी की बात करें तो 583 मतलब पाँच सौ तिरासी सीटें हैं एंड पीएचडी में 258, दो सौ अट्ठावन सीटें इसके अंतर्गत आती हैं। तो टोटल अंडर ग्रेजुएट जो लोग UPCATET से करते हैं वो रहते हैं यहाँ पर 1734 एडमिशन हर साल होते हैं एंड पीजी में 583 एंड पीएचडी में 258 एडमिशन हर साल UPCATET के थ्रू होते हैं। एंड अब मैं बात करूंगा एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, तो इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी नोटिफिकेशन फरवरी में आ जाती है एंड इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाता है वो फरवरी मार्च तक जो है भरा जाता है। अप्रैल में इसकी करेक्शन डेट आती है एंड मई में इसका एडमिट कार्ड और इसका जो पेपर है वो 16, 17 एंड 18 तीन तीन डेट में होता है, जो कि मई की डेटें हैं। 16 मई को यूजी का होता है, 17 मई को पीजी का एंड 18 मई को पीएचडी का पेपर इसका हो जाता है, ठीक है। एंड मैं बात करूंगा पेपर की, तो पेपर में 200 क्वेश्चन आते हैं, जो कि एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का रहता है, तो टोटल 600 नंबर का आपका पेपर होता है। जिसमें मैं बात करूं पीसीएम एंड पीसीबी की कि कितने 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 क्वेश्चन किस सब्जेक्ट से आते हैं, तो वो आप देखिए पीसीबी एंड पीसीएम वाले स्टूडेंट्स, जिसमें कि आपको 60 क्वेश्चन फिजिक्स से रहेंगे, 60 क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री से and 60 question zoology and botany और 20 क्वेश्चन जनरल नॉलेज से, ठीक है। एंड ऐसा ही कुछ है मैथ के लिए। मैथ वाले स्टूडेंट्स इसमें 60 question physics, 60 question chemistry and 60 question math से एंड 20 क्वेश्चन जो है वो आपके जनरल नॉलेज से रहेंगे, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ पीसीएम एंड पीसीबी के स्टूडेंट्स को बुक्स के लिए कि वो कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो पढ़ें। तो बेसिकली इसमें ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं पूछा जाता अगर आप बात करेंगे इन कंपेरिजन टू नीट, इसमें बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप अपनी एनसीईआरटी को अच्छी तरह से पढ़िए, आपका एडमिशन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। एंड जीके के लिए आप एक पीएमसी श्रृंखला की बुक आती है जो कि आपको किसी भी बुक बुक डिपो पर मिल जाएगी, आप वहाँ से उसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है। एंड मैं बात करूँगा एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स की, तो उनके लिए 200 क्वेश्चन में क्या-क्या क्वेश्चन आते हैं, किस किस सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, तो वो आप यहाँ पर देखिए। उनमें एग्रीकल्चर फिजिक्स जो है वो 25 question, agriculture chemistry 25 question, agriculture botany zoology 25 25 question and agriculture agronomy जो है उससे भी 25 क्वेश्चन आते हैं। एंड एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी से 10 क्वेश्चन, हॉर्टिकल्चर से 15 क्वेश्चन एंड इंजीनियरिंग से 10 क्वेश्चन एंड एग्रीकल्चर स्टैटिक्स जो मैथ रहती है उससे 20 क्वेश्चन एंड जनरल नॉलेज के जो है 20 क्वेश्चन। तो ये हो गए आपके 200 क्वेश्चन जो कि एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट से पूछे जाते हैं UPCATET exam के अंतर्गत। एंड अब मैं बात करूंगा होम साइंस से जो लोग इंटर करते हैं या जो लड़कियां बेसिकली होम, होम साइंस से होती हैं, तो वो अगर UPCATET में एग्ज़ाम देना चाहती हैं तो उनके लिए किस सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चन आते हैं। तो उसमें आप देखिए जीके से 20 क्वेश्चन, इंग्लिश से 25 क्वेश्चन, Hindi से 25 क्वेश्चन, सोशियोलॉजी 20 क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स से 15 क्वेश्चन एंड जियोग्राफी से 15 क्वेश्चन और होम साइंस से 80 क्वेश्चन। तो ये तो हो गए जो आप होम साइंस से जो लोग UPCATET में अप्लाई करते हैं उनके लिए पेपर की डिटेल्स। कुछ EXAM SECRETS मैं एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स के लिए बताने वाला हूँ। तो एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट हैं वो क्या कर सकते हैं, उनको अच्छी रैंक लाने के लिए उनकी जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, ठीक है, ये जो चार बुक्स होती हैं इसमें आपके जो चैप्टर्स रहते हैं, ठीक है, चैप्टर्स के पीछे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, उनको आप अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, ठीक है। एक कॉपी में अलग लिख लें चारों बुक्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एंड उनके आंसर सही से टिक कर लें, और अगर वो आपने ऐसे मान लो अगर रट लिए ना, तो आपकी अच्छी खासी रैंक जो है वो UPCATET के अंतर्गत आ सकती है। बेसिकली मैं प्रीवियस ईयर्स में मैंने देखा एंड उससे प्रीवियस ईयर्स में मैंने देखा कि एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट्स हैं वो बहुत ही कम आ पाते हैं UPCATET के अंतर्गत, ठीक है। और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो पीसीएम एंड पीसीबी के होते हैं जो UPCATET यूजी में एडमिशन लेते हैं, ठीक है। एंड अब मैं बात करूंगा इसका पेपर जो होता है वो 200 क्वेश्चन का होता है, ठीक है। एंड उसके बाद में इसका 31 मई को रिजल्ट आ जाता है एंड जून में इसकी काउंसलिंग शुरू हो जाती है। काउंसलिंग आपकी रैंक वाइज होती है, ठीक है। अब तो ऑनलाइन काउंसलिंग होने लगी, जिसमें पहले आपकी रजिस्ट्रेशन होता है एंड उसके बाद में डॉक्यूमेंट अपलोडेशन होगा एंड उसके बाद में यूनिवर्सिटी की तरफ से सीट का अलॉटमेंट किया जाता है, ठीक है। और इसमें चारों यूनिवर्सिटियाँ जो हैं वो बारी बारी से एडमिशन कराती हैं। तो इस बार जो है वो Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology ने कराया था, ठीक है। एंड अब इसके बाद में जो है यहाँ पर हमारी जो Sardar Vallabhbhai Patel university of agriculture and technology है उसका नंबर है। तो नेक्स्ट ईयर जो है बहुत ही Sardar Vallabhbhai पटेल पेपर कराएगी, जो कि बहुत ही इजी क्वेश्चन कराती है, ठीक है। तो और एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स के लिए यही एक EXAM SECRET है मेरी तरफ से कि आप लोग अपनी जो चार बुक्स हैं physics, chemistry, zoology and botany, इनके पीछे के जो भी क्वेश्चंस रहते हैं मल्टीपल चॉइस, वो आप बिल्कुल अच्छी तरीके से रट लीजिए, ठीक है। वो आपको काम आएंगे एग्ज़ाम में। और ऐसे मान के चलिए ये इसके क्वेश्चन आते हैं 25, 25, 25, 25, 100 क्वेश्चन। 100 में आपको 95 क्वेश्चन जो है बुक्स के पीछे से ही मिलेंगे, ठीक है। और 5 क्वेश्चन तो ऐसे रहते हैं जो कि हो सकता है कोई आउट ऑफ Syllabus भी आ जाता है अंडर, अंडर 5 क्वेश्चन के, तो वो आप नहीं भी करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। एंड एग्रीकल्चर वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका एग्रीकल्चर तो मजबूत होता ही है, तो उसकी तो कोई ज़्यादा दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग जो है एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स इन चार बुक्स के पीछे के जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं वो अच्छी तरह से रट लो, वो आपके काम में आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की एग्रीकल्चर से रिलेटेड वीडियोज़ अपने चैनल पर लेकर के आता रहता हूँ। एंड मैं आपके लिए एक UPCATET इन्फॉर्मेशन का जो वाउचर है उसकी लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जा कर के और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं UPCATET के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो।